तो हेलो दोस्तों, अगर आप एक सी सी वीली हैं और आप आईआरसीटीसी के थ्रू train ticket बुकिंग का काम करते हैं तो आप लोगों के लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि जितने भी लोग आप टिकट बुकिंग करते हैं तो टिकट बुकिंग करने के बाद अगर आप किसी भी कारण से अपने टिकट को कैंसिल करते हैं या कैंसिल होता है तो वहाँ पर रिफ़ंड लेने के लिए आपको ज़रूरत पड़ती है एक ओटीपी को वेरीफाई कराने की। अब ओटीपी वेरीफाई करने के लिए पहले कोई निर्धारित टाइम नहीं था, लेकिन अब इस टाइम को क्लियर कर दिया गया है। यहाँ पर नोट में बता दिया गया है कि 20 दिनों के अंदर अंदर ओटीपी को सत्यापित किया जाना है। अगर आप बाय the way नहीं कर पाते हैं तो आप फिर उसके बाद में आप रिफ़ंड को क्लेम करने के अधिकारी नहीं रह जाएंगे। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर बताया गया है रद्द किए गए टिकटों के किसी भी रिफ़ंड के लिए ग्राहक का ओटीपी सत्यापन अनिवार्य है। ये बात आपको पहले से ही जानकारी में थी, इसलिए हम आपसे अनुरोध करते हैं कि आप अपने रिफ़ंड को तुरंत प्राप्त करने के लिए स्वरद्दीकरण या ट्रेन रद्दीकरण या वेटिंग लिस्ट रद्दीकरण या टीडीआर के समय ग्राहक का मोबाइल सत्यापित करें। आप हमेशा ध्यान रखें कि ग्राहक के मोबाइल नंबर को ही डालें। इससे क्या रहेगा कि अगर आपको वहाँ पर कैंसिल करने के बाद आपको रिफ़ंड जब लेना होगा तो वहाँ पर आपको 20 दिनों के अंदर अंदर ओटीपी वेरीफाई करना होगा। अगर आपने मोबाइल नंबर गलत डाल दिया है तो उस कंडीशन में आप ओटीपी नहीं ले पाएंगे। और आप इस तरीके से देखा जाए तो आप इस इतनी बड़ी एक फैसिलिटी जो कि रिफ़ंड की है इससे आप वंचित रह जाएंगे। तो आपको ज़रूरत है कि इस तरीके की छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखें और इस वीडियो के माध्यम से मैंने आप लोगों को यही अपडेट दिया है। उम्मीद है पसंद आया होगा। आगे भी इस तरीके की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।